देखिए सबसे पहले तो आज सुबा जो प्रोटेस्ट हुआ है गुलबरगा में वो प्रोटेस्ट ये लगता है कि टोटली एक फैब्रिकेटेड लो ये डिमांड्स लेकर यहाँ पर आये हैं देखिए जो शिडाम सेने इनसे हमारे को ये सडी पियाई को हो या फिर दूसरे जितने भी मुस्लिम संगठन है उनको कुछ भी फरख नहीं पड़ता ये जो शिडाम सेने है ये खुद एक सबसे बड़े आतंगवादी है ये दूसरों को पर आतंगवादी का तोहमत लगा रहे हैं आयतेजाज में आतंगवादी संगठन कह रहे हैं पहले तो इनको ये न इनको नहीं मालो, Social Democratic Party of India, it is a political party, it is not an organization, ये लोग संगठन बोलकर SDPI को बैंड करने की बात कर रहे हैं, कोई Chinese app नहीं है SDPI, एक political party है, इसके elected representatives है, ग्राम पंचायत से लेकर, कॉर्परेशन से लेकर, तमाम जगाओं पर, Assembly और Parliament election लड़ती है SDPI, और Election Commission of India में registered है SDPI, लेकि ये लोग SDPI को ऐसा समझ रहे हैं, कि कोई Chinese app बैंड करने की बात करते हैं, उस तरीके से ये लोग बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले, ये श्रीराम सेने अपने आपको खुद को अंदर जांक कर देखे, इनके कारणा में क्या हैं, इन्हों ने सिंदगी में, जहां पर लंगवादी चीजों में ये लोग involved हैं, श्रीराम सेने के लोग, तो ये लोग हमार को बोलने की जरूरत नहीं है, और दूसरी चीज, ये खुद गोवा में और महाराश्रा में और कहीं जगाओं पर बैंड हैं, श्रीराम सेने, प्रमोद मुतलिक बैंड है, और सिदलिंग सवामी कई जगाओं पर बैंड लगा चुके हैं इन लोगों के अपर, और कई क्रिमिनल केसस इन लोगों के अपर बुक हैं, तो ये लोग आकर हमार को लेक्चर दे रहे हैं, हमें इनकी लेक्चर की जरूरत नहीं है, और दूसरी चीज, जो बीजेपी सरकार है, ये जो बी इनकी सियासत हमेशा लाशों पर होती है, आप देखिए, तमाम जगों पर सिर्फ लाशों के उपर सियासत करते हैं, सुसाइड अगर होता है, तो उस पर भी ये लोग सियासत करते हैं, कोई मडर होता है, उस पर भी ये लोग सियासत करते हैं, कोई नैचरल डेथ होती है, उ जब से 2014 से पहले से हम देखते आ रहे हैं कि इनकी तारीक है ये करने का इनका एक ये मन्शा है क्यूंकि आप करनाटका में बसवराज बंबी सरकार जो है ये टोटली फेलर हो चुकी है इसलिए ये लोग इस तरीके से कह रहे हैं ये लोगों का ये यहां तक भी ये इस हद तक गुरिक चुके हैं अगर ये लोग करप्शन करके जो नोट जमा करके अपने बंगलों में रखे हैं अगर उसको चुवा काटा या फिर चुवा मर गया तो चुवे मरने की जिम्मेदारी भी SDPI के उपर डालेंगे या फिर किसी मुसलिम संगठन के उपर डालेंगे ये एक शर्मनाग बात है इन लोगों को शर्म भी नहीं आती है इस चीजों में एक चीज यहाँ पर बताना चाहता हूँ हाली में अशोक पुजारी जो अभी भी जिन्दा है उसकी लिस्ट उसको डेड लिस्ट में डाला गया उसको ये बताया गया कि ये मुसल्मानों ने या फिर देज़ी जो कंस्ट्रक्शन के बिल्डिंग पर चढड कर कंस्ट टॉक्शन का काम कर रहा था उस वक्त वह गिर गया तो उसको भी मढ और बताए इनों ने उसको भी मुसल्मानों के ऊपर थोपने की कोशिश की उसके इसलेज स्विपाइए ऊजित कूश कोशिश की उसके बाद कार्तिक राज जो मंगडूर के अंदर मडर हुआ था उसके बारे में भी मुसलमानों के अपर डालने की कोशिश की कौन पकड़े गया कौन अरेस्ट हुआ खुद के रिष्टेदार अरेस्ट हुए उसके बाद मसूत का मडर हुआ मसूत के मडर में का मूँ नहीं खुला, अब फरसुों जो फाजिल का जो मडर हुआ सूरतकल में उसमें कौन पकड़ेगे और शेति पर बजरंगदल के लोग पकड़ेगे लेकिन उसके बाद इन लोगों का मूँ नहीं खुलता और शेति को बैंड करने के बारे में बजरंग दल को बैंड करने के बारे में, श्रीराम सेना को बैंड करने के बारे में, तो ये इनके दोहरी एक नीच पॉलिटिक्स है, इसलिए ऐसी नीच पॉलिटिक्स का एक परदाफ़ाश करने का नाम है Social Democratic Party of India, आज SDPI मुसलमानों की, दलितों की, OBCs की सबकी आवाज बन है, SDPI एक रियल अल्टरनेटिव का काम कर रही है, इसलिए इन लोगों को डर और खौफ है, इसलिए ये लोग ये सब कर रहे हैं, तो हमें इनके बातों से, इनके बयानों से, इनके नारों से, कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला, कुछ भी फरक पढ़ने वाला नहीं है, और आने वाले Assembly Election में हम मूँ तोड़ जवाब BJP को देने वाले हैं, वो लोग साफ साफ करें कि जो भी हिंदू के साथ हो रहा है, जो कोई हिंदू को मार रहे है, या फिर कोई हिंदू मर रहा है, तो उसकी पिछे PFI और SDPI का हाथ है, ने उनका काम ही वो है, देखिए जब भी पोलिस अभी एक investigation चल रहा है, अभी एक investigation को आप divert करने की कोशिश कर रहे है, तो ये एक चाल है BJP की, ये हमेशा यही काम करते हैं, आखिर में open होता है कि ये BJP के लोग या फिर दूसरे कोई rivalry से या फिर कुछ भी ऐसा कुछ हुआ बुलकर नजर आता है, तो ये इनका काम ह मैं बोला ना, वजय एक ही है, SDPI एक real alternative है, आज Congress ED की office में बैठी वी है, आज दूसरे दीगर political parties को खामाया जा रहा है, उनके files open किये जा रहे हैं, लेकिन SDPI की file कोई open नहीं कर सकता, और ना ही कोई SDPI की file है, इसलिए वो हमार को ऐसे चीज़ों से डरानी की कोशिश कर रह नहीं है, हम लोग सवीधानिक अधिकारियों को इसाथ लड़ने वाले है, एक लास्त सुभा जो राम सेना मेंबर्स का जो statement आया है, उनको क्या कहना चाहेंगा, उनको यही कहना चाहूंगा, खुद तो उनको political awareness नहीं है, और साथी साथी SDPI के बारे में उनको मालूम नहीं हैं, और वो ऐसे अलफाज हैं, मैं देखा, वीडियो कोई भेजे थे मुझे, मैं देखा, उसके अंदर उन लोगों को बोलने तक नहीं आ रहा, अगर उनको हिंदी बोलने नहीं आता, तो कनड़ा में तो बोलें, कनड़ा की मातर भाशा में बारे में बार बार बड़े-ब वाला नहीं है, का गुलबरगा हो, या करनाटका स्टेट हो, एक यहाँ पर एक जुम्मेदार जनता रहने वाली लोग हैं, और ये पूरे देश को ये बताने वाले लोग हैं, कि हम आने वाले असंबली एलेक्शन में एक रियल अल्टरनेटिव आज चुन चुके हैं, जिस इसका नाम है Social Democratic Party of India.